So welcome back, this is underrated guy. शायद चैनल का यही नाम रखना चाहिए था। तो आज बारी आ चुकी है हमारे फ्लेम हाशिरा जी के फैक्ट्स की, यानी कि rengoku जी। एज ऑलवेज सबसे पहले शुरुआत होगी नाम से। तो हमारे rengoku जी का पूरा नाम है Kyojuro rengoku. हाँ, rengoku इसका सरनेम है एंड हम इनको सरनेम से ही बोलते रहते हैं rengoku जी, rengoku जी। पर कायदे से Kyojuro बोलना चाहिए, पर Kyojuro थोड़ा सा मुझे प्रोनाउंस करने में थोड़ा अजीब सा लग रहा है, rengoku जी सबसे बेस्ट। तो सबसे पहले देखते हैं Kyojuro नाम का मतलब। तो देखो Kyojuro का मतलब होता है एप्रीकॉट। अरे कहाँ तोते उड़ गए तुम्हारे, वापस बुलाओ तोते वापस। सिंपल में बता रहा हूँ, जब वापस तोते लाओ। सिंपल है, एप्रीकॉट एक फ्रूट वाले ट्री का नाम है, ठीक है, जो कि रोज फैमिली से बिलोंग करता है बस। और rengoku का मैंने सही में बहुत सर्च करने की कोशिश किया, लेकिन इसमें अलग अलग मतलब हर जगह से पता चल रहे हैं। rengoku का इंग्लिश में ट्रांसलेशन होता है पुरगेटरी, ठीक है। अब पुरगेटरी का मतलब यहाँ पे हर जगह पे अलग अलग मिल जाएगा तुम्हें। रोमेनियन में तुम्हें पुरगेटरी का मतलब पता चलेगा, एक ऐसी जगह जहाँ पे तुम्हें तुम्हारे बुरे कर्मों की पनिशमेंट दी जाती है। और कहीं और बताया गया था कि पुरगेटरी का मतलब होता है एक ऐसी जगह जहाँ पर तुम्हारे बुरे कर्मों को पनिशमेंट देके तुम्हें यहाँ पे शुद्ध किया जाता है, क्लीन किया जाता है। अब और सही में ये सब काफी अजीब से मतलब समझ में आ रहा है, लेकिन सबसे सिंपल जो हमें ऐसे समझ में आता है rengoku सुन के, ये गोकू का रिश्तेदार है।
अबे साले।
नंबर टू पे हम बात करेंगे हमारे rengoku जी की मेन स्टाइल यानी कि फ्लेम ब्रीदिंग के बारे में। तो सबसे पहले इनको फ्लेम ब्रीदिंग किसने सिखाई, तो ऑब्वियसली जैसे कि पता है इनके फादर भी एक demon slayer थे जो कि सेम फ्लेम ब्रीदिंग यूज करते थे, तो उन्हीं ने बेसिक्स वगैरह तो उन्हीं ने बताया हमारे rengoku भैया को बचपन ही में। और हाँ, इनके फादर भी अपने टाइम के खतरनाक लेवल के हाशिरा थे, तो मतलब बेसिक वगैरह तो इनने थोड़ा बहुत क्लियर कर दिया, लेकिन जो असली मास्टरी हमारे rengoku जी ने करी थी फ्लेम ब्रीदिंग स्टाइल में, वो इनने खुद से ही करी है। मतलब इनके पास बुक्स थी इनके फादर की लिखी हुई, फ्लेम ब्रीदिंग को कैसे मास्टर करें ऐसे करके बुक्स थी, तीन बुक्स थी। इन तीनों बुक्स से ही अपने rengoku जी ने खुद अकेले सेल्फ प्रैक्टिस करके खुद को अपना इतना काबिल बनाया, मतलब हाशिरा ही बना दिया खुद को सेल्फ प्रैक्टिस करके। एंड इनके फादर ही इनको क्यों अच्छे से ट्रेन नहीं कर पाए, तो इसके रीज़न मैं आपको अभी आगे क्लियर कर दूंगा। अभी तो यही है कि मतलब खुद से ही भाई साहब ने पूरी स्टाइल मास्टर कर रखी है। नाइन फॉर्म्स है पूरे हमारे फ्लेम ब्रीदिंग में, इनने पूरे अकेले सेल्फ करके मक्खन बिल्कुल हाशिरा बन गए हर चीज में। फैक्ट नंबर थ्री है कि हमारे भैया जी एक नंबर के चटे भी हैं, मतलब अंग्रेजी में फूडी, मतलब उनके सामने कुछ भी तुम खाने की चीज रख दो वो मस्त तुम्हें प्लेट चमका के साफ करके मस्त पूरा एंजॉय करके खाने तुम्हें दे देंगे वापस प्लेट। और उनको अलग अलग फ्लेवर्स भी एक्सप्लोर करने में काफी मजा आता है, मतलब कोई नई चीज उन्होंने ट्राई नहीं की हो तो भैया सबसे पहले तो उन्हीं को ट्राई करना है। और इनकी एक आदत थी जो कि फूड सेलर्स वगैरह होते थे उनको तो काफी प्रॉफिट दिलाए इस आदत ने, क्योंकि यहाँ पे भी ये फूड सेलर वगैरह हमारे rengoku जी को मिल जाते थे, उनसे भाई साहब पूरा खाना खरीद लेते थे उन फूड सेलर का, थोड़ा बहुत नहीं, आप पूरा अन्न दो, जितना है उतना दो हमें, ऐसा करके पूरा खाना साफ कर मारते थे। rengoku जी के रिलेशन भी बाकी सबसे काफी अच्छे थे एंड हर कोई उनकी काफी रिस्पेक्ट करता था। इवन साथ वाले हाशिरास, उनके कॉमरेड्स वगैरह सब उनको रिस्पेक्ट करते थे। सबका कहना रहता था कि rengoku जी बड़े फनी आदमी हैं।
तो मैं क्या हूँ। और भैया जी काफ़ी फ्रेंडली भी थे एंड ये चीज़ हमने म्यूगन ट्रेन आर्क में काफ़ी अच्छे से देख ली थी, जब हमारे तांजीरो इनोसुके जेनित्सु लोग साथ में उनके मतलब पहली बार मिलते हैं एंड पहली बार में उनके रिलेशन काफ़ी अच्छे बन जाते हैं। मतलब कोई ईगो वगैरह नहीं था कि मैं हाशिरा हूँ, मतलब तुम छोटे हो मेरे, मतलब ये चीज़ होती है, बिल्कुल नहीं, साथ वाले बिल्कुल अच्छा रिलेशन बन गया। और rengoku जी ने ये तक बोल दिया था कि मैं तांजीरो लोगों को बिना बिना फ्री में, मतलब बिना किसी पैसे लिए आराम से अच्छे से ट्रेन कर दूंगा एंड तीनों को अपना साथी बनाने के लिए मस्त राजी हुए थे। बट आके जाके जो होता है वो तो फिर होता ही है, बट इससे हमें पता चल जाता है कि कितने सभ्य बंदे थे हमारे rengoku जी। हमारे rengoku जी सबसे ज्यादा प्यार अपनी फैमिली से करते थे एंड अपने फादर की भी काफी ज्यादा रिस्पेक्ट करते थे, जिनका की नाम था सिंजुरो rengoku. एंड जैसा कि मैंने बताया, इनके फादर ही ने इनको इनिशियल ट्रेनिंग जो नॉर्मल बेसिक से मतलब सिखाते हैं, इनके फादर ही ने थोड़ा सा बताया। बाकी तो हमारे rengoku जी ने फिर आग लगाई दी एंड इनके फादर ने ही इनको ये भी सिखाया कि तुम दूसरों की हेल्प करो, चाहे जो भी सिचुएशन हो, जितनी तुम दूसरों की हेल्प कर सकते हो उतनी तुम दूसरों की हेल्प करो। तो मतलब जो सब भी नेचर वगैरह है ये पापा ही की देन है। और rengoku जी का एक छोटा भाई भी है जो कि तुमने सेकंड सीजन के पहले एपिसोड में देख लिया होगा, जिसका नाम है सेंजूरो rengoku. एंड rengoku जी ने भी इसको फाइट करना सिखाया है। rengoku जी को मिला के तीन लोग हैं इनकी फैमिली में एंड सबको rengoku जी हमारे खूब रिस्पेक्ट करते हैं, प्यार करते हैं। बट स्लोली इनके फादर की थोड़ी कंडीशन दूसरी हो गई, मतलब कुछ ऐसे इंसिडेंट्स वगैरह हुए जिसके कि इनके पापा मतलब एक मतलब वो हो गया है, सदमा टाइप का मतलब हो गया अंदर उनके, तो उनका पूरा बिहेवियर वगैरह पूरा चेंज हो गया सबके लिए। बट हमारे rengoku जी फिर भी कहते हैं कि अपने फादर को वो उतना ही रिस्पेक्ट करते हैं, उतना ही प्यार करते हैं, चाहे जो भी हो जैसा भी हो, बट उनकी रिस्पेक्ट प्यार कभी कम नहीं होगा। तो अब बात कर ही लेते हैं हम उनके फादर और उनकी बैक स्टोरी के बारे में कि मतलब ऐसा क्या हुआ फादर की जो ऐसी हालत है, क्या रीजन था। तो देखो सबसे पहले तो हमारे सब सही था, हमारे rengoku जी के मम्मी भी थी, rengoku जी के पापा भी थे, सब सही थे, सब बढ़िया चल रहा था। बट एंड वैसे इनकी मम्मी का नाम रूका था। तो देखो सेनगोकू को बर्थ देते समय पता नहीं इनकी मम्मी ने कौन सी ऐसी इलनेस यहाँ पे डेवलप कर ली एंड इसी डिसीज के कारण वो धीरे धीरे और बीमार होती गई एंड धीरे धीरे बेड रेस्ट पे आ गई एंड बेड से फिर वो चली गई छोड़ के। एंड ये एक सबसे बड़ा झटका था एंड तुम समझ सकते हो उसके ऊपर क्या बीती होगी ये मतलब देख के अपनी आंखों से। तो उसी ने जभी से अपनी ड्यूटीज़, जब वो demon slayer का काम करता था, जब भी उसके बीच बीच में थोड़ा थोड़ा इसने अल्कोहल पीना चालू कर दिया था हमारे rengoku जी के पापा ने। एंड वही फिर तो तुम्हें अल्कोहल की तासीर पता ही है, तुमने धीरे धीरे पीना चालू किया, फिर वो तुम्हें पीने लगेगी। एंड थोड़े टाइम तक और इनने अपनी हाशिरा की पोस्ट संभाली, demon slayer फिर भी रहे थोड़े टाइम तक, लेकिन धीरे धीरे उनने वो भी छोड़ दिया। पर क्या रीज़न था कि छोड़ने का, demon slayer फिर भी वो बने रह सकते थे, हाशी रह सकते थे, काफ़ी अच्छे थे तब भी, पर क्यों छोड़ दिया उनने फ्लेम हाशिरा का यहाँ पे पद, तो इसका भी रीज़न बताता हूँ। तो सबसे पहले जैसा कि पहला रीज़न तो मैंने तुमको बता दिया, उनकी वाइफ चली गई थी सबसे, मतलब ये बहुत वो बहुत चीज़ हो जाती है, मतलब 75% काम तो इसने कर ही दिया था, मतलब छोड़ने वाला डिसीजन, और बाकी बचा कुछ काम इनकी एक बुक ने कर दिया था, मतलब इनने बुक भी रीड करना स्टार्ट कर दिया था। मतलब क्या करे बेचारा बंदा, अगर मन लगाने के लिए कुछ तो करेगा। तो वो बुक थी सन ब्रीदिंग के ऊपर। एंड सन ब्रीदिंग तुम्हें पता होगा demon slayer की ओरिजिनल स्टाइल है, मतलब इतनी सारी ब्रीदिंग स्टाइल है ना, कहीं विंड ब्रीदिंग, कहीं थंडर ब्रीदिंग, इन सब का ओरिजिन मतलब जो एक मेन स्टाइल है, फाउंडिंग जो हमारी ब्रीदिंग स्टाइल है वो है सन ब्रीदिंग। इन्हीं से फिर बाकी की सारी स्टाइल्स यहाँ आई हैं, लेकिन हमारी मेन है सन ब्रीदिंग। एंड यही ब्रीदिंग स्टाइल हमारी तानजीरो यूज करता है, जो कि तुमने देखा होगा फायर वाला जब वो वाटर तो यूज करता ही है, एंड जब फायर वाली वो यूज़ करता है वो यही सन ब्रीदिंग है। एंड यही उस बुक में बताया कि sun breathing original style है। एंड बाकी की जितनी भी स्टाइल्स हैं तुम्हें demon slayer में जितनी भी मिलेंगी, बाकी सब सन ब्रीदिंग से ही इंस्पायर होके बनाई गई है, कॉपी करके बनाई गई है, जिससे कि कम क्वालिटी वाले स्वॉर्ड्समैन और वो स्वॉर्ड्समैन जो कि चूजन वन नहीं है वो भी कोई ब्रीदिंग स्टाइल लेके डीमंस को स्ले कर सके। लेकिन असली जो यहाँ पे बाप है वो हमारी सन ब्रीदिंग ही है, बाकी सब ऐसा ही है, मतलब उसके सामने तो कुछ नहीं है। एंड अब ये चीज़ तुम अपने ऊपर ही लेके देख लो कि तुम फ्लेम ब्रीदिंग को काफी टाइम से मतलब अपनी पूरी जिंदगी लगा दी तुमने मास्टर करने में, एंड पता चलता है कि वो कुछ नहीं है, वो स्टाइल मतलब ऐसा ही है। मेन हमारी है सन ब्रीदिंग, वही स्टाइल बाप है, बाकी जो तुम इतने टाइम से कर रहे हो जिसमें पूरी तुमने जिंदगी दे दी वो कुछ नहीं है उसके सामने, वो सब फर्जी है। तो तुमको ये सुनकर क्या लगेगा? वैसे तुम्हारा सेवेंटी फाइव परसेंट काम हो चुका है, बचा कुचा काम तुम्हारा यहाँ पे भी हो जाएगा। तो उनने सोचा होता है, एंड बस फिर बाकी जैसी आज की कंडीशन है वैसे ही फिर कंडीशन आगे चलती रही। अब एक इंटरेस्टिंग चीज के बारे में बात करते हैं कि तुमने हमारी rengoku की पूरी फैमिली देखी होगी, पापा, बेटा, उससे छोटा वाला बेटा, सबके बाल तुमने देखोगे सेम येलो और रेड कलर के बाल रहते हैं। मतलब ऐसा क्यों रहते हैं, मतलब ये क्या जेनेटिक्स है, मतलब ऐसा क्या है? तो इनकी फैमिली का एक ट्रेडिशन है जो कि काफी लंबे टाइम से चलते हुए आ रहा है, जिसका नाम है कनका गारी। एंड इसमें क्या होता है, वो लेडीज जो प्रेग्नेंट होती हैं उनको फ्लेमिंग टॉर्च के सामने खड़ा होना पड़ता है दो घंटे के लिए, पूरे एक हफ्ते के लिए। एंड ऐसा नहीं कि वो तुम्हारी टॉर्च वो है, तुम यहाँ खड़े हो पास में बिल्कुल टॉर्च के। एंड ये चीज तुम्हें सोच के ही अब समझ में आ गया होगा कितनी खतरनाक है। एंड इसी का कारण बोला जाता है कि यही कारण है कि उनके बाल भी मतलब फ्लेमिंग टाइप के रहते हैं। एंड क्या तुमको पता है कि हमारे rengoku जी यहाँ पे हाशिरा कैसे बने थे? मतलब उन्होंने ट्रेनिंग वगैरह तो पूरी कर ली थी, मास्टर वगैरह सब कर लिया था, लेकिन हाशिरा बनने की इनकी क्या जर्नी रही, ऐसा इनका क्या ऐसा फीट था, ऐसा क्या कारनामा था जिससे कि इनको हाशिरा का बिल्कुल पद मिल गया। तो देखो, जैसा कि हमारे rengoku जी ने फ्लेम ब्रीदिंग को मास्टर किया है यहाँ पे खुद से, एंड इसी खुद की ट्रेनिंग से ही इनने क्या कर दिया था, फॉर्मर जो पहला जो लोअर रैंक टू का जो डीमन था उसको भाई साहब ने साफ कर दिया, मतलब कि खत्म कर दिया। एंड अगर तुम सोच रहे हो अरे लोअर रैंक टू ही तो है भैया जी, ओ जरा ये बात सुनो, उनको कोई सिखाने वाला नहीं था। हमारे तानजीरो, तानजीरो को पूरी प्रैक्टिकल नॉलेज दी गई थी, पूरी मतलब एक एक्सपीरियंस बंदे ने सिखाया था, अच्छे लंबे टाइम के लिए ट्रेनिंग दी थी और उसने बाकी को पहले भी ट्रेनिंग दे रखी थी, तो उनको पता था कैसे क्या ट्रेनिंग देनी है। लेकिन यहाँ पे बंदे ने पूरा खुद से सीखा, पूरा तीन बुक से बस पूरा मास्टर किया अपनी फ्लेम ब्रीदिंग को, एंड उसकी मदद से लोअर रैंक टू को हरा दिया। यहाँ पे तानजीरो हमारा वो रियो के पास जब गए थे ना स्पाइडर वाले आर्क में, क्या हालत हुआ था उनका पता है तुम्हें? तो वहीं पे उनकी हवा टाइट हो गई थी एंड वो लोअर रैंक टू से भी और नीचे वाला था वो तो। तो इनने तो खुद की मेहनत से लोअर रैंक टू को साफ कर दिया। एंड उसकी पावर पता है क्या थी, जिस डीमन को इनके मारा लोअर रैंक टू, उसका नाम हाइरो था। वो भाई साहब वो डीमन यूज करता था गन, समझ रहे हो, ये तलवार एंड वो गन, एंड वो एक बीस्ट में भी ट्रांसफर हो सकता था काफ़ी खतरनाक बीस्ट, लेकिन rengoku जी के सामने कौन टिक पा रहा है यार। ये आकाजा कौन कह रहा है, हट। एंड आकाजा की बात चली रही है तो अब बात कर ही लेते हैं हमारे आकाजा वाली फाइट सीन के बारे में। तो सबसे पहले देखो तो वो एक काफ़ी अनफेयर फाइट थी, क्योंकि देखो हमारी टीम वैसे ही पहले एक डीमन से लड़ चुकी थी। वो डीमन कोई ऐसा डीमन नहीं था, वो काफ़ी खतरनाक डीमन थी, उससे हमारी टीम लड़के आ रही थी। लेकिन यहाँ पे एक और डीमन आ जाता है, तो पहला डिसएडवांटेज ये हो गया। एंड दूसरा डिसएडवांटेज वो फाइट रात में चल रही थी एंड रात में ऑब्वियसली डीमन ज़्यादा पावरफुल रहते हैं। एंड और तीसरा एडवांटेज क्या था कि वही सब वो अपर रैंक थ्री वाला डीमन है, मतलब इनका और उनका कोई वो कॉम्पिटिशन नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे rengoku जी काफ़ी मतलब करीब आ गए थे उसको हराने के, काफ़ी मतलब उनने मतलब मान के चलो उनने कर ही दिया था यार। इतने सारे डिसएडवांटेजेस होने के बाद भी मतलब उनने काफ़ी क्लोज आ गए थे। एंड यही देख के हमारा आकाशा भी अचंभा रह गया था भाई साहब कि ये कैसे हो रहा है एक इंसान, क्योंकि वो तो अपर रैंक थ्री है, मतलब वो बहुत ज़्यादा ही पावरफुल है, इंसान कैसे उसको मतलब इतनी कड़ी टक्कर कैसे दे सकता है। एंड इसलिए जब भी उसने ऑफर रखा था rengoku कि क्या तुम भी हमारे साथ डीमन बनोगे क्योंकि तुम में पोटेंशियल है, उसको दिख गया था पोटेंशियल, लेकिन नहीं हमारे rengoku कहाँ बनेंगे यार वो नहीं। तो rengoku जी ने ये ऑफर डिनाई कर दिया एंड यही मतलब कारण बना उनको उनकी डेथ का। बट लड़ाई काफ़ी लंबी चली पूरी, मतलब सुबह ही हो गई थी एक, जब से जब लड़ाई एंड हुई थी सुबह ही हो गई थी एक तरीके से। एंड जैसे सुबह हुई डिसएडवांटेज आया आकाशा का, कैसा दुम दबा के भगा था तुमने खुद देखा था। तानजीरो तक से फाइट नहीं करना चाह रहा था वो। अब कहाँ गया तुम्हारे एटीट्यूड, कहाँ गया अपर रैंक थ्री वाला एटीट्यूड, अब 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 क्या है ये सब। वहाँ तुम्हारे पूरे रात में लड़े rengoku जी, पूरे डिसएडवांटेज, मतलब सब असली तरीके से देखा जाए तो हमारे rengoku जी ही जीते हैं। एंड मेरे लिए भी वही है, क्या ही कर सकते हैं। एंड लास्ट में भी जाते जाते उनकी उनने मतलब एक स्माइल दे के गए वहाँ पे, हंसते हंसते ही उनने सबको अलविदा किया वहाँ पे। एंड वही इंस्पिरेशन बने काफ़ी लोगों की। एंड इसलिए rengoku जी के लिए दिल में रिस्पेक्ट इन्फिनिट। ये सुनने में तुम्हें फनी लग रहा होगा, मतलब जब तुमने पहली बार सुना होगा जब भी फनी लगा हो, मतलब जब भी सुनो इसकी वाइब काफ़ी हैप्पी रहती है इस उमाई वर्ड की। बट इसके पीछे का रीज़न है वो काफ़ी ज़्यादा सैड है, मतलब काफ़ी ज़्यादा डार्क टाइप का है, क्योंकि जो हमारे rengoku जी कर रहे थे वो एक ट्रेडिशन है जो कि समुराई लोग भी फॉलो करते थे, जो कि था कि अपनी लाइफ के हर एक एक्सपीरियंस को पूरे दिल से एंजॉय करो, अपनी जो मील तुम खा रहे हो उसको पूरा एक एक कौर उसका तुम ऐसे एंजॉय करके खाओ, क्योंकि उनका कभी कोई ठिकाना नहीं है कि कब उनकी लाइफ उनसे छीन ली जाए, कब उनका मतलब जो डे वो जी रहे हो क्या वो लास्ट डे हो, यानी कि उनकी एटलीस्ट उनकी जो खाना खा रहे हो, जो कौर वो खा रहे हो, हो सकता है उनका आखिरी कौर हो, आखिरी निवाला हो। इसलिए वो हर एक पल को अपनी लाइफ के पूरे एंजॉय करके एंड पूरे मजे से जीते थे। एंड वही चीज़ यहाँ पे हमारे rengoku जी भी यहाँ पे दर्शा रहे थे, वही चीज़ हमारे rengoku जी वहाँ पे कर रहे थे। काफ़ी अच्छी तरीके से <laughs> एंजॉय किया अपने आखिरी काफ़ी पल में, काफ़ी अच्छी तरीके से अपने लास्ट बाइट तक उनने काफ़ी अच्छी तरीके से एंजॉय किया। एंड बस, तो अगर ये वीडियो पसंद आई है तो बस कोई लाइक सब्सक्राइब कर देना एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।